वेल्कम टू जलपास किचन एकदम टेस्टी अने बनावामा सरड़ेवी वेजेटेबल टोस्टर सेंडवीच आजे बनावीशू ची बाहार मलती होयचे तेना जेवोच टेस्ट करे कई रिते लावी शकाई तेना माटेनी पन टिप्स जोईशू वेजेटेबल सेंडवीच ने टेस्टी बनावामाटे ग्रीन चटनी छे ते पन एकदम टेस्टी होई जरूरी चे अने बाहार जेवीच एकदम क्रिस्पी सेंडवीच बने तो खावानी मजा पड़ी जत्ती होयचे अत्यारे में आ सेंड्वीच हें टोस्टर मा बनावी छे तम्हें इलेक्रिक टोस्टर पंड यूस करी शको एजिटेबल सेंड्वीच बनावा माटे सौब्रथम ग्रीन चटनी बनावी शुँ तेना माटेक नाना मिक्षर जहर मां बे मोटी चमची शिंगदाणा उमेरीशु, त्रण थी चार रिला मर्चा उमेरीशु, तमारे चटनी वधु तिखी जोईती होई, तो मर्चा वधारे उमेरवाना रहशे। शिंगदाणा उप्योग मा लेवाथी चटनी चे थे थोड़ी थीक बनती होई चाने स्वादमा पन खुबत सरस लागती होई चे। तेना थी चटनी वधु स्वादिस्ट बनती होई चे। शिंगदाणा उने मर्चा ने पहला वाटी लेवाथी चटनी चे तेने वधु ग्राइंड करवानी जरोडत नथी रहती। स्वादनो सार मीठु उमेरी शु। अड़धी नानी चमची संचल उमेरी शु। संचल थी चटनी माँ टेस्ट खुब सरस आवे चे। तमें इच्छो तो चात मसालो पन उमेरी शकाई। परेंट तुहों त्यर चटनी माँ नथी उमेरी रही। एक नानी चमची खांड उमेरी शु। खांड थी चटनी माँ स्वादनो बैलेंस थाई चे। तमने नापर संध होई तो स्किपपण करी शकाई। एक मोटी चमची लिम्बुनो रस उमेरी शु। लिम्बुनो रस चे ते मीठाने संचल पर हम्मेशा उमेर्वान। ते नाथी चटनी ना कलर जाडवा माते मदद रुख थाई चे। आ चटनी बीचा स्टाटर माँ पन सव करी शकाई तेवी चे। हावे चटनी नो ग्रीन कलर सरस जड़वाई रहे। ते माटे बे बरफ ना टुकडा उमेरी शु। अने बे चमची एकदम ठंडू होई तेवी पाणी उमेरवानोचे। ग्राइण करती वक ते अंदर गर्मी उत्तपन थाई चे। अने तमारी चटनी काड़ी पड़ी जत्ती होई चे। आउ ना बने ते माटे ठंडा पाणी अने बरफ न उप्योग करवानों के जेती ग्रीन कलर सरस रिते जड़वाई रहे। शिंगदाणाने मर्चाने आपणे पहला वाटी लिधा आता के जेती वधू टाइम तमारे ग्राइंड करवानी जरुरत नहीं पड़े। हवे ढाकान बंद कर्येने बधू सरस रिते ग्राइंड करी लेवानों छे वधारे पाणी उमेरवानू नथी तमारे सेंडवीच माटे उप्योग मा लेवानी छे तो ते वातनों ध्यान राक्षो चटणीने ग्राइंड करी लिदे चे ओवर ग्राइंडिंग पण नथी करवानू के जेना थी चटणीनों कलर चे ते बदलाई जतो होई चे अने ग्रीन कलर खुबत सरस जड़वाय रहो चे चटणीने एक बावल मा निकाडी लेशु आ चटणी खुबत टेस्टी होई चे वेचेटेबल सेंडवीच वाटे में अत्यार बधा वेचेटेबलस ने कट करी अने राख्या चे बधानी मीडियम पातडी होई तेरी स्लाइस कट करवानी चे वेचेटेबलस सेंडवीच चे तो वेचेटेबलस चे ते भरपूर प्रमाणमा उप्योग मा लेवाना चे आन बद आने मीडियम स्लाइज रेडी करीने राखवानी छे केपसी कमनी पण में मीडियम स्लाइज राखी छे अने ओन्यन नी रिंग्स छे तेने अलग करीली दी छे चो तमने ओन्यन वधू पसंद होई तो आखी राखी शकाई बटेटाने बाफी अने उप्योग माली दाची आने तेनी पण मीडियम पातडी स्लाइज रेडी करीने राखी छे तमारे हजी बाफेलू बीट अथवा तो तमारे बीजा कोई पन वेजेटेबल्स ना उप्योग कर्वो होई तो करी शकाई में अथियर आटला वेजेटेबल्स ना उप्योग कर्यो छे बीट पन खुब सरस लागतू होई छे काच्चु अथवा बाफेलू बीट पन लई शकाई वेजेटेबल्स रेडी थाई गाया छे हावे आपणे सेंडविच बनावी लई शू सेंडविच बनावा माटे में अतियरे घवणा लोटनी ब्रेड ली थी चे तमें मेंदानी पन लई शको ताजी होई तेवी ब्रेड नो उप्योग कर्वानों छे बे स्लाइज ली दी चे अने सोफ्ट होई तेवी बटर बनने स्लाइज पर उपर लगाडी देवानों छे तमाई घरे बनावेला माखण नो पन उप्योग करे शको तेमा थोड़ू मीठू नाखी अने उमेरी शकाई अने तमे बालको माटे बनावता होई तो घी पन लई शकाई घी मा थोड़ू मीठू मेरी अने एपन लगावी शकाई बटर अने घी लगावा थी सेंडवीच चे ते सोगी नहीं थाए वेजिटेबल्स नो उप्योग करियो हो थी तेमाथी पाणी नो भाग छुटतो होई छे अने ते तमारी ब्रेड ने भीनी करी देचे ते उना बने ते माटे बनने ब्रेड पर सरस्रीते बटर लगाडी लेवा नूचे बटर ने थोड़ो टाइम बहार राखी अने पछी लगाड शोतोर लगाडवामा तमने सरडता रहेशे बन्ने स्लाइस पर बटर ने स्वरस्रिते स्प्राइड करी लिधू छे, हवे बहार जे सैंड्वीच मलती होई छे, ती तमने खुबत स्वादिस्ट लागती होई छे, तेनू एक कारण छे, कि तेलोको अंदर चाट मसालो अत्वा सैंड्वीच नो मसालो स्प्रिंकल करता पर चाट मसालो स्प्रिंकल करी दैशू, बनने स्लाइस पर तमारे स्प्रिंकल करवानों चे, चाट मसाला थी तमारी सैंड्वीच खुब स्वादेस्ट बने जाए छे, अने बहार करता पण वधु टेस्टी लाग शे, चाट मसालो बनने पर स्प्रिंकल करी लिधा पची, ब स्वार छे ते वदू सारो आवे चटनीनों एक ठीक लियर में स्लाइस पर लगाड़ी लिधू छे तमें इच्छो तो बीजी स्लाइस पर केचप लगाड़ी शकाई हुँ अतियार नथी लगाड़ी रही हुपपर थी सव करवामा केचप लुपयोग करवानी छुँ चटनी लगाड़ेली ब्रेड उपर काकडीनी चार स्लाइस मुखी शुँ तमारे छो मुखवी होई तो पन मुखी शकाई काकडी उपर अतियार आपणे बाफेला बे बटेटानी स्लाइस मुखी शुँ अने तेनी बाजुमा बे टमेटानी स्लाइस मुखवानी छे सामसा में आजरीते गोठ फीशु अने तमारे उपर फरीवार चाट मसालों स्प्रिंकल करवानों छे शाक भजी मैं कोई पन मसाला नती अने चाट मसाला थी खुबत स्वरस वाद पन आवशे चाट मसालों टेंगी होई छे अने तेना थीक चटपटों स्वाध आवतों होई चे चे सेंड्विश मा खुब स्वरस लागे छे आ सेंड्विच ने काची पन सव करी शकाई बहार जियो टेस्ट लावा माटे उपर थोडों केचप उमेरी देवानों अने पची सेव ने स्प्रिंकल करी अने सव करी शकाई डूंगणी नी जे रेंग्स बनावी ने राखी छे तेना आवरी ते गोटवी लेवानी छे अन तो सौफ्ट प्रेड होई तो कीनारी पण एकली टेस्टी लागती होई छे आने हावे उपर फरिवार बटेटाननी टमेटा नू लेयर बनावी शू जे यहाँ टामेटा हांता त्या बटेटानी स्लाइस बमुकि अने उपर उपर चाट मसालों स्प्रिंकल करी धेवानों मिया त्यार थोड़ो थोड़ो स्प्रिंकल कर्यों छे ने बध्धा लेयर्स मां कर्वानू कि जेती बध्धा चे वेचेटेबल्स छे तेमां सरस टेस्ट आउशे हावे बीजी स्लाइस दें उपर मुकी हाथे थी एक वार सरस रिते प्रेस करी दैशू सैंड्वीच टोस्ट करवा मांटे रैडी थाए गई छे मिया त्यारे हैं टोस्टर नो उपियोग कर्यों छे जेने गेस पर राखी अने गरम करवानू होई छे सैंड्वीच वाड़ा ने त्या तमने हजू पना टोस्टर मढशे चो तमारी पासे ग्रीलर होई तो तेमा पण करी शकाए अथ तमारी पासे कई ना होई तो तवा पर पन तमे तेने शेकी शको तोस्टर नी बनने साइट छे तेमा थोड़ू थोड़ू बटर लगावी दैशू कि जेती सैंड्वीच चे चौंटे नहीं मारू आ टोस्टर नॉन्स्टिक चे चे मा तमे अंदर बटर ना लगावो तोपन चाले परेंट हूँ अत्यारे थोड़ू बटर लगावी रही चू बनने बाजो सरस्रीते बटर लगावी दीधा पाची अंदर सैंड्वीच मुकवा ने चे मारी ब्रेड़नी स्लाइज न जिए ने अबा टोस्टर नौ उप्योब करता हुए तियारे गेस्नियाज धिमी राखवा नी छे आने टोस्टर ने तमारे थोड़ी थोड़ी वारे साईड़ चेंज करवा नी छे अने बहार जे किनारीनी साईड्स पर तमने जे वधारनो भाग देखाये त निकाली लेव लगबग बैथी 3 मिनिट छेटलो समय लाक्षे अने तमारी सेंडवीच रेडी थाई जशे बनने बाजु फेरवी आने शेकी लईशो सेंडवीच ने बनने बाजु गोल्डन कलर नी थाई त्यां सुधी तेने टोस्ट करवानी छे चो तमार एकदम क्रिस्पी सेंडवीच जोईती होई तो थोड़ी वधुवार तेने टोस्ट करवानी वेज़ेटेबल सेंडवीच ओल्टाइम फेवरीट कई शकाई तेवी सेंडवीच छे साथे हल्दी पन चे औने कोई पन टाइम पर सव करी शकाई तेवी छे सेंडवीच टोस्ट थाई गए छे टोस्टर ने ओपन कर याने तमने देखाड़ू के किटलो सरस कलर आवे ओछे तमे जोई शकोचो के एकदम सरस गोल्डन कलर देखाए रहो छे सेंडवीच ने बाहार निकाड़ी लाइशू टोस्टर एकदम गरम होई छे माटे निकाड़ ती वक्ते खास ध्यान राखवानो छे तोस्टर नों हेंडल पकड़ याने सेंडवीच ने बाहार निकाड़ी लाइशू टोस्टर माँ सेंडवीच बनावाथी तेनी कीनारी न भाग छे ते खुबत स्वरस रिते सील थाई जाए छे अने खाती वक्ते मजा आवेचे सेंडवीच ने वच्चे थी कट करी लेवानी छे आ सेंडवीच ने गरमा गरम सव करवानी छे चो तमे तेने थोड़ी वार माटे रेस्ट आपशो तो ते अंदर थी एकदम सोगी थाई जो शे आने खावानी मजा नहीं आवे अ आने साथे आपड़े तेने टोस्ट करी छे माटे तेने गरमा गरम सव करवानी छे आ सेंडवीच ने अतियर यहू ग्रेन चटनी आने केचप साथे सव करी रही शो तमे तमारा मंद गमता कोई पंडीप साथे तेने सव करी शको सेंडवीच सव करवा माटे रेडी शे मारी या वेजिटेबल टोस्टर सेंडवीच नी रेसिपी चोकर सीट राई करो और मने कॉमेंट्स मा जणाओ कि तमने मारी या रेसिपी केवी लागी चो तमने मारी रेसिपी पसंद आवी होई तो तमारा फैमेली और फ्रेंड साथ जरूरती शेर करशो और मारी चैनल ने सब्सक्राइब करवानों नहीं भूलता थैंक यू सो मच एवरीवन